हाँ बच्चों आ गए सारे? एक मिनट है अपना टाइम स्टार्ट करने में, पाँच बावन पे क्लास स्टार्ट करते हैं अपन डेली। पाँच बावन होते ही अपन क्लास स्टार्ट कर देंगे। देखो अपन ने, चलो रुकते हैं एक मिनट और। कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसको कुछ समझ नहीं आ रहा अभी तक, क्या चल रहा है पता ही नहीं चल रहा? अब तो समझ में आने लग गया होगा क्योंकि अपने बीस दिन हो गए क्लास को होते हुए। हाँ टाइम हो गया, आप क्लास स्टार्ट करते हैं। देखो अपन ने कल लास्ट क्लास की थी, मैंने बताया था बहुत से बच्चे पूछते हैं वही रीड PadarthVigyan, अपन क्यों PadarthVigyan पढ़ते हैं। बहुत से बच्चे बोलते हैं कि सर कोई काम भी नहीं आ रही, मतलब फालतू की सब्जेक्ट है, ऐसे बोलते हैं बच्चे जो फर्स्ट ईयर में होते हैं। और आयुर्वेदीय PadarthVigyan, आयुर्वेद में PadarthVigyan का उपयोग, PadarthVigyan को आयुर्वेद का प्रवेश द्वार क्यों बोला जाता है, ये सारे चीज़ अपन ने डिस्कस कर ली थी, ठीक है। फिर अपन ने, मैंने बोला था कि मैं आपको बताऊंगा आधुनिक PadarthVigyan और आयुर्वेदीय PadarthVigyan में अंतर, ये अपन कल करेंगे, मैंने ऐसा बोल के क्लास डिसमिस कर दी थी। तो आज अपन यहीं से स्टार्ट करते हैं, आधुनिक PadarthVigyan और आयुर्वेदीय PadarthVigyan में अंतर। तो स्टार्ट करते हैं क्लास यहाँ से। आधुनिक PadarthVigyan, जो अपन बोलते हैं ना मैटर, पदार्थ, पदार्थ शब्द अंग्रेजी के मैटर शब्द के लिए तथा PadarthVigyan भौतिक शास्त्र के लिए प्रयुक्त होता है। जो अपन मॉडर्न में जो बच्चे, जैसे कि अपन तो आयुर्वेद स्टडी कर रहे हैं, कोई बच्चा एमबीबीएस कर रहा है, या फिर जब अपन नीट की तैयारी कर रहे थे तब अपने लिए पदार्थ एक मैटर होता था, मतलब वो भौतिक शास्त्र में पढ़ते थे, पदार्थ की तीन अवस्थाएं होते हैं, ठोस, गैस, द्रव। अपन पढ़े हैं बचपन में, विज्ञान सबने पढ़ी है। तो वो है आधुनिक, उसको बोलते हैं, ठीक है। बोलते हैं ना पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती हैं, अब तो एक चौथी अवस्था भी आ गई, ना लिक्विड है ना गैस है, कुछ अजीब तरीके से आ गई, रिसर्च चल रही है उस पर। तो वो मतलब वो PadarthVigyan, इसका अध्ययन जड़त्व एवं ऊर्जा के तक ही सीमित है। और जो अपन जो पदार्थ पढ़ते थे विज्ञान में, वो या तो जड़त्व या फिर ऊर्जा के लिए उपयोग होता था, ठीक है। ऊर्जा के लिए होता है ना सॉलिड, द्रव, द्रव, गैस, गैस का उपयोग ऊर्जा के रूप में, द्रव का, ये सब मतलब एक डिफरेंट बता रहा हूँ, अंतर। तीसरा था इसका अध्ययन मानव के भौतिक कल्याण तक ही सीमित है, कि भाई एक तरीके से भौतिक, आध्यात्मिक नहीं है, ओनली भौतिक तक। आध्यात्मिक में हो जाएगा तो मन आत्मा जुड़ जाएगी, तो फिर अंतर ही नहीं बचेगा, तो ये भौतिक कल्याण तक ही है। अब आयुर्वेदीय PadarthVigyan जो अपन अपन पढ़ते हैं, अपन स्टडी करते हैं, वो क्या बोलते हैं पदार्थ के बारे में, वो जान लेते हैं। एक मिनट रुकना ना।
हाँ मैं बोल रहा था आयुर्वेदीय पदार्थ विज्ञान, इसमें पदार्थ शब्द मूल रूप से सत्ता को, सत्ता को वाचक, सत्ता का वाचक है, एक को नहीं है का है, थोड़ा को हो गया था गलती से। इसमें पदार्थ शब्द मूल रूप से सत्ता का वाचक है, या संसार में जो कुछ भी जिसे जाना जा सके या जिसे नाम दिया जा सके वो पदार्थ है। ये बोलता है जो आयुर्वेद है वो क्या बोल रहा है कि भाई पदार्थ वो चीज़ है जिसे अपन जान सकते हैं, जिसे अपन नाम दे सकते हैं, वो पदार्थ है। मतलब ये पदार्थ के लक्षणों की बात कर रहा है। आप ही थोड़ी देर बाद में पदार्थ के लक्षण पढ़ेंगे कि पदार्थ किसे बोल सकते हैं। कि कहने का मतलब ये था कि अपन जब पदार्थ के लक्षण स्टडी करेंगे थोड़ी देर बाद में, तो उसमें बताया कि जिसे जाना जा सके, जिसे नाम दिया जा सके, जिसके बारे में जानकारी प्राप्त की जा सके, वो पदार्थ है। तो इसमें इसमें थोड़ा सा अंतर है। क्या अंतर है? इसमें जड़ व चेतना दोनों का अध्ययन किया जाता है। ओनली इसमें जड़ का अध्ययन किया जाता था, जड़त्व का। यहाँ पे चेतन मतलब आत्मा का, मन का भी अध्ययन किया जाता है। फिजिक्स में कहीं पढ़ा है कि आपने मन आत्मा आ गई, ठीक है, वहाँ ओनली ऊर्जा की बातें होती थी, dark energy, positive energy, negative energy. यहाँ पे चेतन आत्मा मन की बातें होती हैं। इसका अध्ययन भौतिक और आध्यात्मिक, इहलौकिक और परलोक आदि के उत्थान को ध्यान में किया कि भाई आध्यात्मिक और भौतिक दोनों तरीके से इसका यूज होता है पदार्थ विज्ञान का, इहलौकिक और इस लोक में और परलोक में, ठीक है, जो अपन ये संसार है इसमें भी और परलोक है जो मतलब जहाँ ब्रह्म है, आत्मा है, सत्व है, ब्रह्म है, वो सारी आदि को उत्थान में ध्यान में किया। कहने का मतलब है कि इनका उत्थान हो, इस संसार का उत्थान हो, परमात्मा का उत्थान हो, सबकी एक विकास हो, इस तरीके से पदार्थ विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। तो ये बेसिक डिफरेंस था, क्वेश्चन आता नहीं है, फिर भी बहुत से बच्चे बोलते हैं थोड़ा डिफरेंस करके बताओ कि एक्चुअली में पदार्थ है क्या, अपन जो पदार्थ पढ़ के आ रहे हैं वही पदार्थ है या कोई दूसरा है, ये अलग है, ठीक है। बस इसमें इतना अंतर है कि ये चेतन शब्द से जुड़ा हुआ है, मन आत्मा के साथ जुड़ा हुआ है, आध्यात्मिक बातें होती है इसमें, वो सारी बातें तो होती हैं जो भौतिक शास्त्र में होती हैं, उनके अलावा चेतना, मन, आत्मा और आध्यात्मिक बातें इसमें एक्स्ट्रा रूप से होती हैं, ठीक है। ये थोड़ा बेसिक डिफरेंस था, मैंने क्वेश्चन भी डाला है इसका, आप इसको याद कर लेना, याद करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक समझ जाते हो, इतना तो आंसर लिख ही सकते हो। अपना लास्ट टॉपिक है सिलेबस का पदार्थ। जैसे कि अपन देखो सिलेबस देखते हैं, ये देख लिया आपने, physiology background of fundamentals of Ayurveda, दर्शन सारे कर ही लिए, आयुर्वेदा ऐसे unique and independent school of thought, ये अपन ने पूरा कर लिया। तो तीनों टॉपिक कर, कर लिए। आज है पदार्थ, लक्षण, एमिरेशन एंड classification, भाव एंड Abhava padartha, padartha according to Charaka, ये भी अपन आज ही छोटा सा एक पेज में हो जाएगा। तभी तो बोलता हूँ सिलेबस याद रहेगा ना आपको, तो आपको टॉपिक समझने में आसानी होगी।
तो अपन स्टार्ट करते हैं आज पदार्थ। पद प्लस अर्थ, पदार्थ शब्द किससे मिला है? पद प्लस अर्थ। पद का मीनिंग क्या है? एक सार्थक शब्द या अक्षर जिसका एक मीनिंग हो, जिसका कोई वजूद हो, एक सार्थक शब्द। ऐसे नहीं कि इसमें कोई प्रत्यय हो, कोई उपसर्ग हो, मतलब एक सार्थक वैलिड शब्द होना चाहिए। और अर्थ, पदों से इंगित होने वाली वस्तु या इंद्रियों के विषय से। अब ये कोई सार्थक शब्द है, इसका कोई अर्थ है, मतलब इस पद से इंगित होने वाली वस्तु, इसमें जो भी नाम है, मान लो कि एक आपको दे दिया कि ऑयल लिक्विड दे दिया, तेल दे दिया, तो पद एक सार्थक शब्द हो गया तेल, तो उसका अर्थ क्या है, वही किस तरह का गंध है, किस तरह की रस है, उसका कर्म क्या है, वो सारी चीज़ें पदों से इंगित होने वाली वस्तु या इंद्रियों के विषय से है। तो अपन मनुष्य भी तो हो सकता है एक पद का वर्ड, तो कुछ भी हो सकता है। तो जो इस पद का जो अर्थ होता है ना, क्या बतलाना क्या चाहता है, वो होता है पदार्थ। तो पद प्लस अर्थ बराबर पदार्थ। अगली क्या है इसकी निरुक्ति? पदार्थ से पदार्थ है, पद के लिए, पद के अर्थ को पदार्थ कहते हैं। जो ये पद था इसका जो अर्थ होता है उसको अपन पदार्थ बोलेंगे। मतलब कहने का मतलब है एक वैलिड शब्द का जो अर्थ होता है, दोनों को जो संयोजन होता है, दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, उसको पदार्थ बोलते हैं। जो प्रमिति मतलब यथार्थ ज्ञान अथवा प्रमाण का विषय हो पदार्थ है। समझना इस चीज़ को, थोड़ा डिफिकल्ट है। कैसे डिफिकल्ट है मैं बताता हूँ आपको। जो प्रमिति मतलब यथार्थ ज्ञान, अब ये पद था, मान लो कोई भी, जैसे कि मैं आपको बोलूँ पेंसिल, पेंसिल से आप क्या समझते हो भाई? पेंसिल है तो पेंसिल लिखने वाले भी है, किस तरीके से काम आती है वो आपको पता है, और उसका जो अर्थ समझते हो एक तरीके से पदार्थ है। तो पदार्थ में उसके बारे में सारी चीज़ें उसको जाना जा सकता है, उसको समझा जा सकता है, उसको नाम दिया जा सकता है, वो पदार्थ है। तो प्रमिति यथार्थ ज्ञान अथवा प्रमाण का विषय हो, मतलब प्रमिति यथार्थ ज्ञान, यथार्थ ज्ञान का मीनिंग होता है वास्तविक ज्ञान। कोई भी अपने सामने वस्तु पड़ी है, चाहे वो सजीव हो चाहे निर्जीव हो, सभी पदार्थ हैं, चाहे सजीव हो चाहे निर्जीव हो। आपके सामने देखो किताबें हैं मेरे सामने, फैन है, टे, टेबल है, बोतल है, सारी चीज़ें हैं मेरे सामने, ये सब पदार्थ हैं। तो इनका कोई एक ना एक मीनिंग है ना, हर चीज़ का एक वर्ड है, एक, एक मीनिंग है। तो उसका जो वास्तविक ज्ञान, यथार्थ ज्ञान अथवा प्रमाण का विषय, अब इसको मानी जाए कि नहीं मानी जाए, कि यह सत्य है कि झूठ है, असत्य है कि, अब प्रमाण चार तरह के, पांच तरह के, छः तरह के, दस तरह के, क्योंकि अब सेकंड पेपर में प्रमाण स्टडी करेंगे तो कहीं ना कहीं वो एक ना एक प्रमाण से वो सिद्ध होती है। तो जो प्रमिति यथार्थ ज्ञान अथवा प्रमाण का विषय हो पदार्थ है। अब जैसे कि मैं बोतल देख रहा हूँ सामने, मतलब पानी की बोतल है, तो ये कैसे हुई? यथार्थ ज्ञान, भाई पानी की बोतल है, वास्तविक ज्ञान हो गया ये पानी की बोतल। अब प्रमाण का विषय कैसे हुआ कि एक्चुअली में पानी की बोतल है, हाँ मेरी आंखों ने देखा, प्रत्यक्ष किया, प्रत्यक्ष प्रमाण लग गया इसमें कि प्रत्यक्ष प्रमाण से मेरी मतलब मेरी आंखों ने देखा है कि ये पानी की बोतल है, इसलिए ये कंफर्म हो गया ये पानी की बोतल है। तो दोनों चीज़ें, ये थोड़ी डिफ़िकल्ट बातें हैं, थोड़ी हाई लेवल की बातें हैं, समझने की कोशिश करोगे तो आप समझोगे कि इसमें प्रमाण का भी यूज होता है। जैसे अपन बोलते हैं कि भाई मन होता है, आपने देखा थोड़ी है मन होता है, लेकिन आपने अनुभव किया क्योंकि अनुभव प्रमाण उसमें समित है। तो कहीं ना कहीं प्रमाण का विषय होता है, कोई भी पदार्थ हो प्रमाण का विषय होता है, प्रमाण उसमें इंक्लूड होता है। आप किसी भी चीज़ को मानने से पहले कोई तर्क वितर्क करते हो तो एक तरीके से प्रमाण परीक्षा करते हो, ठीक है। जैसे कोई मेरे को लगेगा मेरे को आवाज़ आ रही है, ठीक है, तो एक तरीके से अनुभव होगा कि एक आवाज़ सी आ रही है मेरे को, तो अनुभव करते हो, तो कहीं ना कहीं तो अनुभव प्रमाण भी तो है। तो इस तरीके से या तो आप प्रत्यक्ष देखो किसी चीज़ को, प्रत्यक्ष सुनो तो प्रत्यक्ष प्रमाण हो जाएगा, अनुमान लगाओ, आप तो उपदेश करो, वो सारी चीज़ें प्रमाण का विषय होती हैं। तो ये सब पदार्थ पे लागू होती हैं। जो प्रमिति यानी यथार्थ ज्ञान अथवा प्रमाण का विषय हो पदार्थ है। क्लियर? ये तीनों चीज़ें हैं, आपको मतलब समझ में नहीं आए तो थोड़ा रट लेना, तीन लाइन है, ज़्यादा नहीं है। पद प्लस अर्थ बराबर पदार्थ, पदार्थ से अर्थ पदार्थ है, पद के अर्थ को पदार्थ कहते हैं, तो यथार्थ ज्ञान या प्रमाण का विषय उसे पदार्थ कहते हैं। तीन लाइन है, ठीक है। कोशिश करना समझने की, और जब भी समझ में नहीं आए तो मैं वीडियो तो भेज ही दूंगा क्लास में, तो एक बार दोबारा देखना कि मैंने क्या क्या बोला, समझने की कोशिश करना। यूट्यूब पे क्या ऑप्शन भी आता है उसको धीरे करने का, ऑप्शन को स्लो करने का, स्पीड थोड़ा कम करके समझने की कोशिश करना, ठीक है। अब इस पदार्थ के लक्षण, भाई क्या लक्षण है, क्या डिफिनेशन है, एक तरीके से लक्षण बोल दो चाहे डेफिनेशन बोल दो, बात एक ही है, ठीक है। आप उसकी अब परिभाषा डालोगे ना एक तरीके से, जिसमें अस्तित्व, ज्ञेयत्व और अभिधेयत्व हो वो पदार्थ है, ये इसकी परिभाषा बन गई। लक्षण भी वही हो गया, अस्तित्व, ज्ञेयत्व, तीन तीन लक्षण है इसके, पदार्थ के तीन लक्षण हैं, अस्तित्व, ज्ञेयत्व और अभिधेयत्व, एक्सटेंसी, नोबिलिटी और नेमेबिलिटी। कि भाई जिसका वजूद है, अस्तित्व, सत्ता होने का भाव, एक्सटेंसी मतलब ये एक्सटिस्ट करता है पृथ्वी पर, ये है तो वही तो पदार्थ है, चाहे वो सजीव हो चाहे निर्जीव हो। अब चीज़ है ही नहीं, वो कैसे पदार्थ हो सकती है, ठीक है। तो ये बोलता है कि अस्तित्व, एक्सटेंसी, अस्तित्व, सत्ता होने का भाव, जो होगा उसी के संदर्भ में विचार किया जा सकेगा। जो है ना उसी के बारे में बातें होती हैं, जो नहीं है ना उसके बारे में बातें नहीं होंगी, तो वो पदार्थ है। जैसे कि अपने सामने टेबल फैन है, तो है इसी की तभी तो बातें हो रही हैं, क्योंकि सत्ता में है, प्रेजेंट है, अपने सामने दिख रहा है, तो जो होगा उसी की तो बात होगी, तो वो पदार्थ है। तो अस्तित्व वो कहीं ना कहीं मतलब संसार में कहीं ना कहीं अस्तित्व में है, चाहे यहाँ पे नहीं हो, चाहे दूसरे जैसे कि आप हो, मुझे दिख नहीं रहे हो, लेकिन आप हो, कहीं तो हो ना, तो बस अस्तित्व है ना आपका, तो मतलब एक्सटिस्ट तो करते हो ना आप पृथ्वी पे, तो पदार्थ वही है जो अस्तित्व में है। फिर है ज्ञेयत्व, मतलब नोबेलिटी, जिसे जाना जा सके। अब कोई भी संसार में कोई सी भी चीज़ हो, आपके सामने कोई भी चीज़ दिख रही हो, कोई भी, चाहे वो मिट्टी हो, मिट्टी से लेके छोटी से छोटी चीज़, कोई भी जिसे जाना जा सके। अब मैं एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे मेरे सामने बहुत सारी चीज़ें रखी हैं, निर्जीव सारी चीज़ें हैं, सजीव भी हैं, मेरे फैमिली मेम्बर हैं, सब इन्हें जाना जा सकता है।
जिससे जिसका ज्ञान प्राप्त किया जाए। मान लो जिसका अस्तित्व है, अस्तित्व है तो उससे वो अपन जान सकते हैं भाई ये क्या चीज़ है, इसका नाम क्या है, इसको क्या यूज ले सकते हैं। तो जिससे उससे क्या ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, हमारे लिए क्या यूजफुल हो सकता है, किस तरीके इसको उपयोगी बना सकते हैं। और जिसका उसके बारे में अपन को सोचना समझना कि भाई ये यूजफुल है, बेकार है, अगर इसको अपन खा सकते हैं कि नहीं खा सकते, इसको अपन पहन सकते हैं कि नहीं पहन सकते, ये क्या चीज़ है, तो उसके बारे में अपन को जानना है, समझना है, सोच विचार करना है, तो वो पदार्थ है। अब कोई चीज़ होगी ही नहीं तो उसके बारे में क्या जानोगे, क्या समझोगे, ठीक है। अब जैसे कि अभिधेयत्व को समझो पहले, नेमेबिलिटी, और जिसे कोई संज्ञा या नाम दिया जा सके। अब मान लो जिसका अस्तित्व है, जिसको अपन ने जान लिया, समझ लिया, तो उसका एक नाम हो जाता है फिक्स, कि जैसे कि ये फैन है, ये बोतल है, मैं महेंद्र हूँ, आपका नाम जैसे कोई अफ्ताब है, कोई पूनम है, कोई पलक है, कोई बहुत सारे बच्चे हैं इस क्लास में, ठीक है, उनका एक नाम है। तो आप पदार्थ हो ना, मैं भी पदार्थ हूँ, आप भी पदार्थ हो। तो जिसका कोई संज्ञा या नाम दिया जा सके अभिधेयत्व। ये तीनों, जिसमें ये तीनों क्वालिटी है ना, अस्तित्व, ज्ञेयत्व, अभिधेयत्व, वो हुई पदार्थ है। ये बात क्लियर हो गई। तो यही इसके लक्षण हो गए, यही इसकी परिभाषा हो गई। तो आप जब कोई परिभाषा पूछे कि पदार्थ की परिभाषा, ये तो लिखनी है आपको, साथ में एक बार और लिख देनी है, जिसको अस्तित्व हो, जिसका ज्ञेयत्व हो, जिसको जाना जा सके और जिसे कोई नाम दिया जा सके, वो पदार्थ है। लक्षण पूछे तो तीन लक्षण है, अस्तित्व, ज्ञेयत्व और अभिधेयत्व, ठीक है। अब संख्या कितनी है? अपरिमिता च पदार्थ, पदार्थों की संख्या अनंत और अपरिमेय है। कोई गण सकता है क्या? मैं बोलूँ टेबल भी है, बोतल भी है, पेन भी है, फ़ोन भी है, मेरे पास फ़ोन का कवर भी है, मतलब कपड़े भी हैं, मतलब डब्बे हैं, जितने भी सारी चीज़ें हैं सब पदार्थ हैं। तो अपरिमिता च पदार्थ, पदार्थों की संख्या अनंत और अपरिमित, मतलब गिन नहीं सकते उतनी है, मतलब अनंत है, कोई सीमा नहीं है, ठीक है। ये पदार्थों की संख्या के बारे में। लेकिन आयुर्वेद मत अनुसार क्या बोलते हैं, चरक तथा वैशेषिक दर्शन। तो आचार्य, तो आयुर्वेद में कौन आता है? चरक। तो चरक के अनुसार पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, सत्य और असत, मतलब भाव और अभाव। और वैशेषिक दर्शन क्या मानता है? ओनली भाव मानता है, ये छह मानता है। <coughs> आपने देखा होगा ना, मैंने उस समय लिखाया था कि भाई वैशेषिक दर्शन छह पदार्थ मानता है, तो ये थे द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समय, ओनली ओनली भाव मानता है ये, ठीक है, ये अभाव को नहीं मानता, मतलब इसलिए लिख दिया मैंने वैशेषिक दर्शन के नीचे ओनली भाव। चरक दोनों मानता है। तब क्वेश्चन आएगा कि चरक के अनुसार पदार्थ का वर्गीकरण लिखो, तो आपको ये दोनों लिखना है, सत्य और असत, मतलब सत्य को तो भाव बोलते हैं और असत को अभाव बोलते हैं, ये पूरा लिखना है। क्वेश्चन आएगा वैशेषिक दर्शन के अनुसार पदार्थ का वर्गीकरण लिखो, तो आपको ओनली ये लिखना है, ओनली सत्य भाव, ठीक है। क्लियर बात, ये पॉइंट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? इंपॉर्टेंट है।
Yes sir.
Okay,
Yes sir.
तो आप समझो, अब आप बोलोगे यहाँ तो अनंत बता दिए लेकिन यहाँ पे ओनली छः ही बताए हैं। अब इनको समझो, ये बात करेक्ट है कि भाई अपरिमित है, मतलब अनंत है, कोई गिन नहीं सकता, सब कुछ यही है पदार्थों की संख्या। लेकिन जो आयुर्वेद के अनुसार अपन ने छह भागों में बांट दिया, जिसमें होने का भाव पाया जाए। भाव पदार्थ क्या है? सत्य यानी सत्य, जिसमें होने का भाव पाया जाए, ये ये चीज़ है, एग्जिट करती है, मतलब एग्जिट करती है, जाना जा सकता है, नाम दिया जा सकता है, तो वो होता है भाव पदार्थ। अब जिससे नहीं होने का भाव, ये एक अभाव पदार्थ अलग से दे दिया। अब आप बोलोगे कि सर ये लक्षण तो मिलते ही नहीं, अस्तित्व के तभी तो अभाव में तो ये होना ही नहीं चाहिए, तभी तो ये वैशेषिक दर्शन नहीं मानता इसको, लेकिन चरक मानते हैं। अब इसको समझाऊंगा थोड़ी देर में। तो कहने का मतलब जिसका होने का भाव पाया, पाया जाए वो भाव पदार्थ है। ये छह होते हैं, द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय। चैप्टर नंबर तीन है द्रव्य, चैप्टर नंबर चार है गुण, चैप्टर नंबर पाँच है कर्म, चैप्टर नंबर छः है सामान्य, चैप्टर नंबर सात है विशेष, और चैप्टर नंबर आठ है समवाय, और चैप्टर नंबर नाइन है अभाव। तो अपन देखो सीक्वेंस देखा ना फर्स्ट चैप्टर का, मतलब फर्स्ट पेपर का, यहाँ पे देखिए ना रूपनीति, पहले अपन ने आयुर्वेद के बेसिक फंडामेंटल किए, फिर अपन ने दर्शन किए, और दर्शन के बाद में पदार्थ की एक छोटी सी हेडिंग थी लास्ट पॉइंट, और यहाँ पे आप आगे की अपन द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय, फिर अभाव। और द्रव्य का एक पूरा चैप्टर है, गुण का एक पूरा चैप्टर है, कर्म का पूरा चैप्टर है, सामान्य का पूरा चैप्टर है, विशेष का पूरा चैप्टर है, समवाय का पूरा चैप्टर है। तो मैं इनके बारे में कुछ नहीं बताऊंगा अभी। द्रव्य जब स्टार्ट करेंगे तो द्रव्य के चैप्टर में तभी बताऊंगा, गुण का चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो गुण के बारे में बताऊंगा, कर्म जब स्टार्ट करेंगे तो कर्म के कर्म के बारे में बताऊंगा। क्योंकि अब यहाँ डिस्कस कर ले जाऊंगा तो पूरा सिलेबस फर्स्ट पेपर का तो यहीं हो जाएगा एक क्लास में, तो अपन ऐसे जल्दीबाजी में नहीं करेंगे। तो द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय समझ में आ गया कि भाई देखो सीक्वेंस देखो, तभी तो बोलता हूँ सिलेबस की क्या इंपॉर्टेंस है कि जो सिलेबस बनाया ना सोच समझ के ही बनाया है, क्योंकि आपको एक क्रम पता होना चाहिए। भाई आपने आयुर्वेद पढ़ा, आयु पढ़ी, फिर आयु में पर्यायवाची आई, आयुर्वेद का नाम आया तो आयुर्वेद को जाना, फिर आयुर्वेद के बेसिक फंडामेंटल को जाना, फिर अपन ने दर्शनों की बात की, दर्शनों के बाद में ये सारी चीज़ करने पदार्थ पे आए, पदार्थ में ये पढ़ ही रहे थे कि फिर अपना देखो पता लग गया कि तीसरा चैप्टर द्रव्य है, तो अपन द्रव्य पढ़ेंगे, फिर गुण पढ़ेंगे, कर्म पढ़ेंगे, सामान्य पढ़ेंगे, विशेष पढ़ेंगे, समवाय पढ़ेंगे, फिर अभाव पढ़ेंगे। तो अभाव पढ़ने के बाद में पूरा चैप्टर मतलब फर्स्ट पेपर पूरा कंप्लीट, पूरा सिलेबस खत्म। बनेगी नहीं रूपरेखा देखो कितनी इंपॉर्टेंट है सिलेबस की, तो समझो इस चीज़ को। अब जिसमें ना होने का भाव पाया जाए, ये भाव दो तरह के हैं, मतलब जैसे कोई व्यक्ति पैदा नहीं हुआ उससे पहले उसका अभाव, जैसे आपकी नई नई शादी हुई आपका कोई बच्चा नहीं हुआ तो बच्चे का अभाव बाद में होगा, एक्सटेंस था मतलब बाद में होगा, तो कहीं ना कहीं बाद में अस्तित्व में आएगा। कहने का मतलब एक तो उस तरह का अभाव, एक मान लो कि जैसे कि दूसरा अभाव कौन सा हुआ, जैसे कि कोई मटकी का घड़ा था, ठीक है, मतलब मिट्टी का घड़ा था, पानी भरते हैं ना, वो फूट गया, तो फूट गया तो वो नष्ट हो गया, तो उसका अभाव। कोई व्यक्ति जिंदा था वो मर गया, उसका अभाव, मतलब पहले तो था ना वो, लेकिन बाद में नष्ट हो गया, तो इसलिए वो अभाव में आ गया कि अब नहीं है, प्रेजेंट में नहीं है, या तो फ्यूचर में होगा या पास्ट में था, लेकिन प्रेजेंट में वो नहीं है। तो प्रेजेंट में जिस चीज़ का अभाव होता है ना उसको एक नाम दे दिया, एक अभाव। ये दो तरह का होता है, संसर्ग भाव और अन्योन्य भाव। अब इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, जैसे इनके बारे में डिटेल में नहीं जा रहे ना, वैसे ही इसके बारे में डिटेल में नहीं जाएंगे, क्योंकि इसका भी एक अलग से चैप्टर है। तो यहाँ पे एनर्जी क्यों बर्बाद करें अपन फालतू में, क्योंकि अपन को पता है पूरा चैप्टर ही पढ़ना है, पूरी जब पूरी रामायण ही पढ़नी है तो एक श्लोक पढ़ने से क्या फ़ायदा है यहाँ पे, ठीक है। तो अपन रामायण स्टार्ट करेंगे, मतलब एक तरीके से द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष समवाय अभाव। और यहाँ आके ये अनन्य भाव जिस दिन मैं पढ़ा दूंगा आपको, उस दिन फर्स्ट पेपर कंप्लीट हो जाएगा। तो समझ में आया ना कितना सीक्वेंस से जमा हुआ है पदार्थ विज्ञान फर्स्ट का सिलेबस, बहुत सीक्वेंस और सिस्टमेटिक तरीके से जमा हुआ है। तो ये हो गया दी एंड दर्शन वाले चैप्टर का, ठीक है। इसमें से ये इंपॉर्टेंट है पदार्थ और पदार्थ के लक्षण, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पदार्थ के लक्षण यही आता है, क्योंकि द्रव्य आएगा तो द्रव्य वाले चैप्टर में गुणांक आएगा, गुण आएगा तो गुण वाले चैप्टर में गणांक आएगा, कर्म आएगा तो कर्म वाले चैप्टर में गणांक आएगा, इसलिए ये यहाँ तक लक्षण तक ही सीमित है। संख्या भी इसकी सीमित है और वर्गीकरण भी इसका आ जाता है इस चैप्टर से कि पदार्थों का वर्गीकरण लिखो। क्वेश्चन आएगा चरक के अनुसार पदार्थ का वर्गीकरण लिखो, तो ये लिख देना है। वैशेषिक दर्शन क्या आएगा तो आपको ओनली ये लिख देना है। क्लियर?
सर ये सर ये जो पदार्थों की संख्या अनंत या अपरिमिता च पदार्थ ये जो है सर ये आचार्य सुश्रुत के अनुसार है ना?
हाँ बोलो। हम्म। हाँ शायद, क्योंकि मैं बताऊं आपको, ये देखो द्रव्य है ना, आप द्रव्य अनंत बता दिए यहाँ पे, जैसे कि जितने भी अपने आकाश वायु अग्नि जल पृथ्वी आत्मा चेतना कारण द्रव्य और कार्य द्रव्य, दो प्रकार से बांट दिए द्रव्य को ना, अपन चैप्टर में पढ़ेंगे।
जी।
तो कारण द्रव्य और कार्य द्रव्य में जितनी भी निर्जीव वस्तुएं और सजीव वस्तुएं वो सारी इंक्लूड हो जाती हैं। तो ये जो अनंत अपरिमित है ना चाहे पदार्थ, वो यहाँ पे द्रव्य में आके इंक्लूड हो जाती हैं। कहने का मतलब ये है कि जितनी भी सजीव और निर्जीव है ना, वो सारी द्रव में समाहित हो जाती है। फिर उन्हीं में से द्रव का ही गुण होते हैं, द्रव के कर्म होते हैं, द्रव में ही सामान्य होता है, द्रव में विशेष होता है, द्रव में समान होता है। ये इसकी फिर प्रॉपर्टी हो जाती है कि द्रव में कहीं ना कहीं ये इंक्लूड होते हैं। तो ये द्रव में आ जाती है अपरिमिता वाली। तो ये थोड़ा सा मतलब तभी तो बोल रहा हूँ, अभी बात करेंगे ना तो फिर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाएगा, इसलिए मैं इन पर बारे बोल नहीं चाह बोलना नहीं चाह रहा।
Yes
ये है ना अपरिमिता चाहे पदार्थ, आपने बताया सुश्रुत के अनुसार, ये मुझे कंफर्म नहीं है कि सुश्रुत के अनुसार है, मैं लेकिन देख के बता दूंगा और कॉपी में भी मेंशन कर दूंगा, जो मैं पीडीएफ दूंगा ना उसमें भी मेंशन कर दूंगा कि ये किसके अनुसार है।
yes yes
okay,
yes sir.
क्योंकि मैं गलत नहीं बोलना चाहता कि मैं ऐसे बोल दूँ कि यार सुश्रुत के अनुसार है, क्योंकि मैंने देखा ही नहीं तो मैं कैसे बोलूँ कि सुश्रुत के अनुसार है। हाँ हो सकता है क्योंकि चरक का तो नीचे नाम आ रहा है तो हो सकता है सुश्रुत के अनुसार ही हो, लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ ना।
तो अपन तो ये अनंत वाले पदार्थ हैं, ये द्रव में आ जाते हैं, क्योंकि द्रव में सारी चीज सजीव और निर्जीव फिर द्रव में समाहित हो जाती हैं।
जी सर।
तो अपन करते हैं अब ये चैप्टर नंबर टू पूरा हो जाता है सिलेबस के अनुसार कंप्लीट। जो सिलेबस में था ना अपना पूरा, और सिलेबस में थोड़ा कम ही था, मैंने ज़्यादा बताया, जैसे कि बहुत सारी चीज़ें मैंने एक्स्ट्रा बताई हैं, जैसे कि मैंने ये टॉपिक एक्स्ट्रा बता दिया, ये जो अंतर है, ठीक है, और ये मैंने एक्स्ट्रा बता दिया आयुर्वेदीय पदार्थ विज्ञान, आयुर्वेद पदार्थ का उपयोग क्यों पढ़ते हैं मतलब, और जो योग दर्शन में थे ना यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार ध्यान धारणा समाधि, वो सब एक्स्ट्रा के रूप में बताया क्योंकि आपकी नॉलेज अच्छी हो। तो जो भी मतलब जितना होता है ना आयुर्वेद में कहीं आगे भी यूज होगा वो मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसे नहीं कि सिलेबस के अनुसार चल रहा हूँ, सिलेबस के अनुसार चलूँ तो और भी थोड़ा जल्दी हो जाए अपना कोर्स, लेकिन फिर भी मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ। तो अपन अब करेंगे इंपॉर्टेंट।